हेलो दोस्तों, हमारे GURUKRIPA COMPETITION CLASSES channel में आपका स्वागत है। आज मैं शिक्षण विधियों से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण वीडियो लेके आई हूँ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो देखते हैं आज का पहला क्वेश्चन क्या है। पहला क्वेश्चन है, हर्बर्ट की पंचपदीय पाठ योजना के स्पष्टता वाले सोपान को प्रस्तावना एवं प्रस्तुतिकरण दो भागों में बांटने वाले कौन थे? हर्बर्ट के पंचपदीय पाठ योजना जो स्पष्टता सोपान था, उसका जो पहला सोपान था हर्बर्ट का स्पष्टता, उसको दो भागों में बांटने वाले कौन थे? दो भागों में प्रस्तावना एवं प्रस्तुतिकरण दो भागों में बांटने वाले कौन थे? Option A Rhine, option B Ziller, option C Morrison, option D John Dewey. तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी जिल्लर। जिल्लर ने जो हार्वर्ड के चार सोपान थे उनमें से प्रस्तावना जो पहला सोपान था स्पष्टता, उसको प्रस्तावना और प्रस्तुतिकरण दो भागों में बांटा था। और इस पर हार्वर्ड के चार सोपान थे स्पष्टता, संबद्धता, व्यवस्था और प्रयोग। स्पष्टता, संबद्धता, व्यवस्था और प्रयोग। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों जिल्लर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आज का नेक्स्ट क्वेश्चन है दोस्तों, पाठ योजना का महत्व है। पाठ योजना का महत्व है। अध्यापक का कार्य नियमित, नियोजित, व्यवस्थित होता है। ऑप्शन बी अध्यापक का समय, शक्ति की बचत होती है। ऑप्शन सी अध्यापक की मौलिकता, मौलिकता में अंतर नहीं आता है। या ऑप्शन डी उपरोक्त सभी। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन, ऑप्शन, ऑप्शन डी, क्योंकि इसमें अध्यापक का कार्य नियमित भी होता है, नियोजित भी होता है और व्यवस्थित भी होता है पाठ्य योजना के द्वारा। अध्यापक का समय व शक्ति बचत होती है पाठ्य योजना के द्वारा। अध्यापक की मौलिकता, अध्यापक की मौलिकता में अंतर नहीं आता है और ना ही मौलिकता में अंतर आता है। इसका मतलब है ये चारों ही ऑप्शन सही है। इसका राइट आंसर है दोस्तों, दोस्तों ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रत्येक शिक्षण बिंदु में किस सहायक सामग्री का उपयोग हो, कहाँ कौन से प्रश्न पूछे जाएँगे, कौन सी क्रिया कहाँ होगी, यह सारी योजना पाठ्य योजना के किस चरण में आती है। कौन सी क्रिया कहाँ होगी, कैसे प्रश्न पूछे जाएँगे, यह सारी जो योजना है पाठ्य योजना के किस चरण में आती है। ऑप्शन ए प्रस्तावना में, ऑप्शन बी प्रस्तुतिकरण में, ऑप्शन सी मूल्यांकन में, ऑप्शन डी उद्देश्य में। तो दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी। प्रस्तावना में तो नवीन ज्ञान को या पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़कर पढ़ाया जाता है। प्रस्तावना में जो पूर्व ज्ञान होता है, पूर्व ज्ञान को नवीन ज्ञान से जोड़कर पढ़ाया जाता है। और मूल्यांकन तो दोस्तों बाद में किया जाता है, पहले उसको प्रस्तुत किया जाता है कि कैसी प्रस्तुत करने के लिए इसको किस तरह से प्रस्तुत करें, इसके लिए क्या सहायक सामग्री चाहिए, कौन से प्रश्न पूछे जाएँगे, इस तरीका से योजना बनाई जाती है। तो इसका मतलब है दोस्तों इसमें इसका राइट आंसर है option B. Option B right answer है दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, व्याकरण के स्पष्ट ज्ञान से भाषा बनती है। व्याकरण के स्पष्ट ज्ञान से भाषा कैसी बनती है? ऑप्शन ए शुद्ध बनती है, ऑप्शन बी अशुद्ध बनती है, ऑप्शन सी क्लिष्ट बनती है, ऑप्शन डी स्वच्छंद बनती है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ए, व्याकरण के ज्ञान से भाषा शुद्ध बनती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाठ्य योजना तैयार करने के पीछे शिक्षक का उद्देश्य होता है। एक पाठ्य योजना जब शिक्षक तैयार करता है तो उसका उद्देश्य क्या होता है पाठ्य योजना तैयार करने से? इसमें है दोस्तों ऑप्शन ए छात्र का व्यस्त रहना, ऑप्शन बी छात्र का प्रभावी शिक्षण देना, ऑप्शन सी अनुशासन बनाए रखना, ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन बी प्रभावी शिक्षण देना, क्योंकि एक शिक्षक का उद्देश्य होता है छात्र को प्रभावी शिक्षण देना, ना कि छात्र को व्यस्त रखना, अनुशासन बनाए रखना, बल्कि उसका उसका जो शिक्षक का जो योजना बनाता है शिक्षक, जो उसका मुख्य उद्देश्य यही होता है कि उस छात्र को किस तरह से शिक्षण दिया जाए जो उसको प्रभावी बना सके। शिक्षण को प्रभावी बना, शिक्षण को प्रभावी बनाना ही इसका मुख्य उद्देश्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, छात्र शुद्धता पूर्वक तभी लिख सकते हैं। छात्र शुद्धता पूर्वक तभी लिख सकते हैं जब अपनी त्रुटियों का ज्ञान हो, उन त्रुटियों से अभिभावकों को परिचित कराया जाए, या फिर जब छात्र को संदिग्ध दंडित किया जाए। ऑप्शन डी जब छात्र, जब शिक्षक उन त्रुटियों को सुधारने दे। ऑप्शन ए इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, जब अपनी त्रुटि का ज्ञान हो। जब अपनी त्रुटियों का ज्ञान होगा छात्र को तो छात्र स्वयं ही अपनी गलतियों को समझ सकेगा और वह शुद्ध लिख सकेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पेस्टालॉजी की लेखन शिक्षण विधि है। पेस्टालॉजी की लेखन शिक्षण विधि है। पेस्टालॉजी की लेखन शिक्षण विधि है। ऑप्शन ए अनुकरण विधि, ऑप्शन बी खेल विधि, ऑप्शन सी मॉन्टेसरी विधि या ऑप्शन डी मौखिक विधि। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों अनुकरण विधि, ऑप्शन ए अनुकरण विधि, क्योंकि पेस्टालॉजी विधि में अनुकरण द्वारा लेखन सिखाया जाता है, ना कि खेल के द्वारा। खेल के द्वारा तो मॉन्टेसरी विधि में पढ़ाया जा सिखाया जाता है, खेल के द्वारा तो मॉन्टेसरी विधि में सिखाया जाता है, और पेस्टालॉजी विधि में तो अनुकरण के माध्यम से लेखन सिखाया जाता है। पहले पहले छात्र जीरो बनाएगा, उसके बाद बच्चे से बच्चे को भी जीरो बनाना सिखाएगा, फिर छात्र लाइन का लाइन खींचेगा, फिर बच्चा बच्चा लाइन खींचेगा, फिर ऐसे बनाएगा। इस तरह शिक्षक बच्चे को अनुकरण, छात्र अनुकरण करता है शिक्षक का, पहले शिक्षक लिखता है, उसके बाद में छात्र लिखता है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों अनुकरण विधि। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सी पद्धति में बालक स्वयं अपना सुधार करता है? कौन सी पद्धति में बालक स्वयं अपना सुधार करता है? बालक स्वयं अपना सुधार करता है, वह पद्धति है, वह कौन सी पद्धति है जिसमें बालक स्वयं अपना सुधार करेगा? ऑप्शन ए अनुकरण विधि में, ऑप्शन बी जैक टॉट विधि में, ऑप्शन सी प्रश्नोत्तर विधि में, ऑप्शन डी कहानी विधि में। तो, तो अनुकरण के द्वारा इसमें शिक्षक कराएगा, अनुकरण शिक्षक कराएगा, उसके बाद छात्र करेगा, प्रश्नोत्तर में भी शिक्षक ही कराएगा, कहानी विधि में भी शिक्षक ही सुनाएगा कहानी। तो जैक टॉट विधि एकमात्र ऐसी विधि है दोस्तों जिसमें शिक्षक पहले तो लिखेगा, पहले शिक्षक स्वयं लिखेगा, जैसे शिक्षक ने लिख दिया मोहन, फिर छात्र से लिखने के लिए कहेगा, छात्र से लिखने के लिए कहेगा, छात्र लिखेगा, उसके बाद में शिक्षक छात्र को बगैर देखे हुए लिखने के लिए कहेगा, इसके बाद में शिक्षक छात्र को बगैर देखे हुए लिखने के लिए कहेगा। इस तरह दोस्तों बालक स्वयं अपना सुधार करता है इस विधि के द्वारा। पहले छात्र बोलता है, लिख, लिखता है, उसके बाद में पहले शिक्षक लिखता है, उसके बाद में शिक्षक छात्र से कहता है लिखने के लिए, फिर शिक्षक छात्र से कहता है कि आप बगैर देखे लिखो, फिर छात्र बिना देखे लिखता है। इस तरह दोस्तों इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी जैक टॉक्ट विधि में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, कोल्ड वेल कुक ने बल दिया था। कोल्ड वेल कुक ने बल दिया था दोस्तों। ऑप्शन ए वाचन से पूर्व लेखन पर, ऑप्शन बी खेल से पूर्व वाचन पर, ऑप्शन सी मौन वाचन पर, ऑप्शन डी ध्वनि साम्य विधि पर। तो दोस्तों ये तो हो ही नहीं सकते, क्योंकि कोल्ड वेल कुक तो खेल के जनक, खेल विधि के जनक थे। कोल्ड वेल कुक तो खेल विधि के जनक थे, तो इसमें ध्वनि साम्य विधि और मौन विधि तो हो ही नहीं सकती। तो इनमें से एक होगा दोस्तों। इसमें वाचन से पूर्व खेल पर उन्होंने तो पहले खेल पर बल दिया था, पहले खेल हो उसके बाद वाचन कराया जाए, खेल खेल में वाचन कराया जाए, ना कि खेल से पूर्व वाचन पर, ना कि खेल से पूर्व वाचन पर। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, वाचन से पूर्व खेल पर पहले खेल कराया जाए, उसके बाद वाचन कराए, वाचन सिखाया जाए। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, शैक्षिक कार्यक्रमों का उद्देश्य है। शैक्षिक शैक्षिक कार्यक्रमों का उद्देश्य है बालक का बौद्धिक विकास, बालक का मानसिक विकास करना, बालक का सर्वांगीण विकास करना, ऑप्शन डी शारीरिक विकास करना। तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, इसका राइट आंसर है ऑप्शन सी, बालक का सर्वांगीण विकास करना। क्योंकि सर्वांगीण विकास से मतलब होता है उसमें शारीरिक विकास भी होता है, मानसिक विकास भी होता है, बौद्धिक विकास की विकास भी होता है, सामाजिक विकास भी होता है। तो दोस्तों ये सर्वांगीण विकास से मतलब है बच्चे का सारा विकास आ जाता है इसमें। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन सी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। <clears throat> नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीवन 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 केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत किसने दिया था? जीवन केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत किसने दिया था? ए फ्रोबेल ने, बी गांधी जी ने, सी जॉन डीवी ने, डी कोई नहीं। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए, जीवन केंद्रित शिक्षा का जो सिद्धांत था वो फ्रोबेल ने दिया था। जीवन केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत फ्रोबेल ने दिया था। और बुनियादी शिक्षा का सिद्धांत, बुनियादी शिक्षा का सिद्धांत दिया था गांधी जी ने। बुनियादी शिक्षा का सिद्धांत गांधी जी ने दिया था। और जॉन डीवी ने, जॉन डीवी ने सामंजस्यीकरण का सिद्धांत दिया था कि समाज से सामंजस्यीकरण का सिद्धांत दिया था जॉन डीवी ने। सामंजस्यीकरण का सिद्धांत जॉन डीवी ने दिया था। इसका मतलब है दोस्तों शिक्षा ऐसी हो जो समाज से जोड़कर पढ़ाया जाए। समाज शिक्षा को समाज से जोड़कर पढ़ाना चाहिए। इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन ए फ्रोबेल। जीवन केंद्रित शिक्षा का सिद्धांत फ्रोबेल ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं दोस्तों। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सूक्ष्म शिक्षण तकनीकी का पद नहीं है। सूक्ष्म शिक्षण तकनीकी की है उसका पद नहीं है। ऑप्शन ए पाठ्य योजना नहीं है पूछा दोस्तों, इसमें उसका पद नहीं है पाठ्य योजना। ऑप्शन बी शिक्षण सूत्र, ऑप्शन सी पुनः पाठ्य योजना, ऑप्शन डी चर्चा सत्र। तो दोस्तों सूक्ष्म शिक्षण के जो पद थे वो छह थे। पाठ्य योजना पहला था, पाठ्य योजना पहला पद था उसका पाठ्य योजना, दूसरा पद था शिक्षण, दूसरा पद शिक्षण सूत्र था, तीसरा था प्रस्तुतिकरण, सॉरी दोस्तों प्रतिपुष्टि, तीसरा था प्रतिपुष्टि, तीसरा था प्रतिपुष्टि, और चौथा था चौथा पुनः पाठ योजना, पुनः पाठ योजना, इसके बाद में पुनः शिक्षण, इसके बाद में पुनः शिक्षण, और इसके बाद आता है पुनः शिक्षण के बाद आता है पुनः प्रतिपुष्टि, पुनः शिक्षण के बाद पुनः प्रतिपुष्टि आता है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी चर्चा सूत्र। केवल चर्चा सूत्र ऐसा है जो सूक्ष्म शिक्षण पदों में नहीं आता है, सूक्ष्म शिक्षण पदों में चर्चा चर्चा सत्र नहीं आता है। तो इसका राइट आंसर है दोस्तों ऑप्शन डी चर्चा सूत्र।